हेलो भाई, मैं अंकित। बढ़ते पेट्रोल के प्राइस के चलते मार्केट में इलेक्ट्रिक व्हीकल का बहुत ही ज़्यादा डिमांड बढ़ते जा रहा है। तो इसी बात को ध्यान रखते हुए एक से बढ़ के एक कंपनी लॉन्च करते जा रही है अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडियन मार्केट में। कुछ दिन पहले आपने देखा ओला ने लॉन्च करा अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर और साथ ही सिंपल वन ने भी लॉन्च करा और कल ही देखो बूम मोटर ने लॉन्च कर दिया अपनी मोपेड स्कूटर इंडियन मार्केट में। तो आज मैं आपको इसी मोपेड स्कूटर की सारी डिटेल्स बतलाऊंगा। तो इसको दो वेरिएंट्स में लॉन्च किया गया है, एक का नाम रखा है कॉर्बेट 14 और दूसरे का नाम रखा है कॉर्बेट 14 EX। इन दोनों वेरिएंट्स में आपको चार कलर ऑप्शन मिल जाएंगे। बात करें इसके लुक्स और डिजाइन की तो इसका डिजाइन बिल्कुल ही अलग बनाया गया है और कंपनी का कहना यह है कि ये अब तक की सबसे टिकाऊ इलेक्ट्रिक स्कूटर होने वाली है मार्केट में। इस स्कूटर पे आप 200 किलो तक वेट कैरी कर सकते हैं आराम से। बाकी बात करें इस मोपेड स्कूटर के मोटर की तो दोनों ही वेरिएंट्स में अलग अलग मोटर दिया गया है। कॉर्बेट 14 वेरिएंट्स में 3 किलो वाट का बीएलडीसी मोटर दिया गया है और वहीं कॉर्बेट 14 EX variant में 4 किलो वाट का बीएलडीसी मोटर दिया गया है। बाकी दोनों ही वेरिएंट्स का मोटर आपको वाटरप्रूफ मिल जाता है, ये काफी अच्छी बात है। बाकी बात करें बैटरी की तो इन दोनों वेरिएंट्स में अलग अलग बैटरी दिया गया है। कॉर्बेट 14 वाले वेरिएंट में आपको 2.3 किलो वाट आवर की लिथियम आयन बैटरी मिल जाएगा और वहीं कॉर्बेट 14 EX variant में आपको 4 किलो वाट आवर की लिथियम आयन बैटरी मिल जाएगा। मतलब जो इसका टॉप एंड वेरिएंट है EX, उसमें आपको दुगना पावरफुल बैटरी मिल जाता है as compare to base variant. बाकी बात कर लेते हैं अब रेंज की, आखिर एक बार चार्ज करने पे ये स्कूटर कितना चलेगी। तो जो इसका बेस वेरिएंट है कॉर्बेट 14, वो एक बार फुल चार्ज करने पे 100 किलोमीटर चलेगी और वहीं जो इसका टॉप एंड वेरिएंट है कॉर्बेट 14 EX, वो 200 किलोमीटर चलेगी एक बार फुल चार्ज करने पे। मतलब आप यहाँ पे देख लो, बैटरी सिर्फ नाम का दुगना नहीं है, काम का भी दुगना है। बाकी इस स्कूटर में आपको जो चार्जर मिलेगा उससे आप इस स्कूटर को घर पे लगभग ढाई से चार घंटे में फुल चार्ज कर सकते हैं आराम से। बाकी अब बात कर लेते हैं टॉप स्पीड की, तो दोनों वेरिएंट्स का टॉप स्पीड भी अलग अलग है। कॉर्बेट 14 वेरिएंट का टॉप स्पीड है 65 kmph तक और वहीं इसका top end variant Corbett 14 EX का टॉप स्पीड है 75 kmph तक। मतलब इन दोनों वेरिएंट्स में आपको ज्यादा टॉप स्पीड देखने को नहीं मिलता। बाकी फीचर्स की बात करें तो इस स्कूटर में आपको फुल्ली एलईडी लाइटिंग सेटअप मिल जाता है, ये काफी अच्छी बात है। बाकी सेफ्टी के मामले में कंपनी इसमें आपको ड्यूल डिस्क ब्रेक भी दे रही है। बाकी टायर साइज की बात करें तो इसके फ्रंट और रियर में सेम ही टायर लगा हुआ है 90 बाई 90 14 इंच का, जो कि ट्यूबलेस टायर है। और कंपनी इसमें आपको four point adjustable dual spring suspension दे रही है फ्रंट और रियर में, और साथ ही इसमें आपको फ्लैट सीट मिल जाता है और सीट के नीचे आपको 30 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। और साथ ही कंपनी इस स्कूटर में आपको सेवन ईयर की चेचिस की वारंटी दे रही है और फाइव ईयर की बैटरी की वारंटी दे रही है। बाकी बात कर लेते हैं इस स्कूटर के प्राइजेज की, तो कॉर्बेट 14 वेरिएंट का प्राइस रखा गया है छियासी हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए और वहीं इसका top end variant Corbett 14 EX का प्राइस रखा गया एक लाख उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। ये जो मैंने आपको प्राइस बतलाया वो दिल्ली के एक शोरूम के हिसाब से बतलाया है। बाकी इस स्कूटर का डिजाइन बहुत लोगों को पसंद नहीं आने वाला क्योंकि ये मोपेड स्कूटर है। इस स्कूटर को उन लोगों के लिए बनाया गया है जो गाँव में रहते हैं या फिर शहर में भी रहते हैं, डेली ट्रेवल करते हैं, सामान कैरी करते हैं, उनके लिए बेस्ट है ये स्कूटर। बाकी आपको ये स्कूटर कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताना है। इस स्कूटर को आप ऑफिशियली वेबसाइट पे जाके बुक भी कर सकते हैं चार सौ निन्यानवे रुपए पे करके मात्र। बाकी अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा चैनल सब्सक्राइब कर देना। बाकी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.